नमस्काल दोस्तों आपका फिल से स्वागत है हमारे चैनल शीर कले में दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सपन शास्त्र की और जानेंगे कि सपने में अगर हमें गरुन पक्षी दिखाई दे तो उसका क्या अर्थ होता है दोस्तों हिंदु धर्म में गरुन पक्षी को काफी बुधिमान और शक्तिशाली पक्षी माना गया है गरुन को हिंदु धर्म में भगवान विश्नु का वाहन माना गया है तो साथ ही बौध धर्म में भी महत्वपून पक्षी माना गया है बौध गरंथों के अनुसार गरून को सुपर्ण मतलब अच्छे पंकवाला कहा गया है गरून का शिकार सर्प है और उसकी उड़ान आसमान की उचाईयों को छूती है इसलिए ऐसा शक्तिशाली और समानी पक्षी अगर सुपन में दिखाई दे तो इसके अर्थ भी अलग ही रहेंगे दोस्तो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें तो दोस्तो गरून पक्षी को सपने में देखने के पहले हम जानते हैं कि अक्षे पढ़िनाम क्या क्या हो सकते हैं उसके बाद मैं जानेंगे बुरे पढ़िनाम यदि कोई व्यक्ति आकास में उड़ते गरूनों के जुन्ड को देखे या फिर किसी एक गरून को भी देखता है तो या उसके निकट भाविश्य में भाग्योदय तथा सम्रद्धी का प्रतीक होता है अगर आपको गरून उचाई पर बैठा हुआ दिखाई दे तो आपको भी अपने जीवन में उचाई पर पहुचने का समय आ गया है क्योंकि यह इसी बात का संकेत देता है वहीं अगर वह काफी उचाई पर बैठा दिखाई दे तो अत्याधिक सम्मान प्राप्त होगा और अगर आप किसी गरून को बौध मट पर उड़ता हुआ देखते हैं तो शीगर ही कोई ऐसी बात होगी जो समाज में आपको अत्यांत उचाई पर ले जाएगी अगर कोई व्यक्ती सपने में गरून को अपने घोसले में आराम करता हुआ देखता है तो यह इस बात की और संकेत देता है कि उस व्यक्ती का पूरा जीवन बड़े ही आराम से बीतेगा अगर गरून पक्षी सवपन में अपना शिकार लिये दिखाई दे तो धन सम्रद्धी का संकेत है और जो लोग अध्यात्म पत पर अग्रसर हैं उनके लिए अध्यात्म चेतना के उच इस तर को चूने का संकेत देता है तो दोस्तो ये थे गरून पक्षी को सपने में देखने के अक्षे पड़नाम अब हम जानेंगे कुछ बुरे पड़नाम वैसे तो गरून को एक रक्षक के रूप में देखा जाता है पर वो सपन देखने वाले के सिर पर बैठा दिखाई दे तो यह किसी अप्री घटना की ओर इशारा करता है अगर सपने में दो गरून आपस में लड़ते हुए दिखाई दे तो इसका मतलब आपको व्यापार अथ्वा कैरियर के लिए संघर्ष करना पड़ सकता है वहीं अगर सपने में गरून को जमीन पर बैठा हुआ देखते हैं तो यह कहीं न कहीं पतन की ओर इशारा करता है तो दोस्तों हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब वो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना न भूलें